Serial Suhaagan में Payal को घर से निकाल दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही। भाई Krishna को अपने पास खींच के लाने की इनकी ये जो साजिशें हैं ना, खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही।
कहते हैं इंसान का घमंड जब टूटता है तब उसे अर्श से फर्श तक पहुंचा देता है, जैसा कि आज Payal के साथ नजर आ रहा है, जहां आज उसे उसके कर्मों की कुछ यूं सजा मिली है कि आज उसे पहचानना भी मुश्किल हो चुका है।
वो जब पुलिस की बात आती है तो वो निकल जाती है घर छोड़ करके। तो वो बाहर जा रही है तो बहुत कुछ फेस कर रही है वो भी, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं हैं, उसका फेस गंदा हो गया, उसने कहीं से पानी ख़रीदने की कोशिश की तो उसने पैसे मांगे, उसके पास पैसा ही नहीं है। अब वो कह रही है कि शुक्ला परिवार की बहू हूँ, लेकिन कोई मान नहीं रहा क्योंकि उसका वैसा चेहरा है।
एक और Payal है कि रास्ते पर दर दर भटक रही है, तो वहीं दूसरी ओर बिंदिया भी हेलमेट पहनकर अपनी सवारी लेकर रास्ते पर निकल चुकी है, जहां वो Krishna का पीछा करते हुए हादसे का शिकार होते होते बच जाती है, क्योंकि Krishna ने अपने फोन में कुछ ऐसा देख लिया है जिसके बाद वो गाड़ी लेकर सीधे Payal की ओर निकल पड़ा है।
प्यार ऐसे इतनी जल्दी तो ख़त्म होता नहीं है। तो वो जब देखता है कि वो आई सी यू में एडमिट है तो फिर वो नहीं रह पाता और फिर वो चला जाता है। तो वो आ, उसके मन में भी कुछ भी नहीं है कि जाके सब कुछ उसको माफ़ कर देगा या ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ नहीं है। बस वो जा रहा है कि आई सी यू में है तो उसके पास जा रहा है, देख कर क्या आएगा, जो भी होगा आगे, लेकिन फ़िलहाल अभी वो जा रहा है। और बिंदिया को पता लगता है कि वो जा रही है तो बिंदिया रोकने की कोशिश कर रही है, वो सोच रही है कि ना जाए।
वैसे ये तो हुई पर्दे की कहानी। चलिए अब आपको दिखाते हैं कि जब एक्टर्स इसी कहानी को शूट करते हैं तब उन्हें अपने सीन के लिए कितना खून और पसीना बहाना पड़ता है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर हम आपको ये क्यों बता रहे हैं, तो भाई जरा बिंदिया के इस सीन पर नजर डालिए, जहां वो अपने इस सीक्वेंस को शूट करते करते देखिए कैसे अपने स्कूटर को लेकर गिर पड़ी हैं, क्योंकि सीन में जहां उन्हें अचानक से आकर ब्रेक लगाना था, वहीं पर वो अपनी स्कूटर लेकर जमीन पर किस तरह से गिर पड़ती हैं और हादसे का शिकार हो जाती हैं। यानी कि सीन में तो वो हादसे का शिकार होते होते बच जाती हैं, लेकिन इस सीक्वेंस को शूट करते करते वो हादसे का शिकार जरूर हो जाती हैं, जिसके बाद उन्हें चोट भी लग जाती है।
वहीं दूसरी ओर Krishna भी शो में चल रहे करंट ट्रैक के दौरान तोड़फोड़ करने के सीन में देखिए कितनी बुरी तरह से घायल हो चुके हैं।
हाँ लगी है ना, मेरा हाथ पूरा सूज चुका है अभी, ये वाला जो है यहाँ पूरी स्वेलिंग है। कल एक कांच तोड़ने में लग गया था मेरे, तो ये इसमें यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा स्वेलिंग है। ये एक तरीके से रियल पट्टी भी है और नकली पट्टी भी है, तो ये है। बाकी ये कट चुका है, आप देख सकते हो यहाँ कटा है, छोटे छोटे कट बहुत सारे लगे हुए हैं। ये देखो ये लगे हुए हैं, ये लगे हुए हैं, इधर लगा हुआ है कट।
भाई जिन लोगों को लगता है कि शूटिंग करना और एक्टर बनना बड़ा ही आसान है, तो उन्हें आज उनका जवाब मिल ही गया होगा। खैर शो में चल रहे ट्रैक की अगर हम बात करें तो बिंदिया Krishna को Payal के पास जाने से रोक पाएगी या नहीं, इस पर अभी भी सवाल बरकरार है, जिसका जवाब तो आने वाले वक्त के साथ ही मिल पाएगा। मुंबई से प्रिया धवड़े के साथ A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।